फ्रेंट्स, मौनसून या बारिस का मोसम या पजड़ या कोई भी जो मोसम बदलता है तो अधिकतर लोगों के बाल जड़ते हैं बारिस के मोसम में मोईस्टर बहुत जादा होता है हुमिडिटी बहुत जादा होती है उसको बाल सोक लेते हैं रूखे वो बेजान हो जाते हैं सेर की स्किन भी रफ हो जाती है रूखी हो जाती है और स्केल्प वीग हो जाते है ऐसे में बालों का गिरना या तूटना स्टार शुआ हो जाता है जो समय अधिक तर लोग शिकायत करते ह rêver bak नब अच्छे तैरRE से किलीन करें ऑच्छे से सुखाएं गीले बालों में कंगी ना करें या उंगली ना चलाएं डायट का थोड़ा सा ध्यान रखे प्रोटीन और एंटियोवड रिच डायट लें खटे फ्रूट्स आप ले सकते हैं जैसे संत्रा है चेरी भ्य है बैρι जे मन लिमने लिमन यूस आप पी सकते हैं आट में कुछ प्रोटी इन सोर्स जैसे अखरोट फै या बादाम है पनी अंड या अब ले सकते हैं मैती ग्रीन टी सुरज मूखी के बीज फ्लैक सीड चिया सीड यह तेल है जो मैं आपको बताता हूँ उसे ओली ओल है, कोकोनट ओल है, सरसों का तेल है, यह तेल अगर आप गरम करके थोड़ा सा ठंडा करके, अगर आप सकेल्प में लगाएंगे तो आपको बहुत अच्छा फाइदा मिलेगा, बाकि डाइट बहुत इंपोर्टेंट है, हैज बहुत इंपोर्टेंट है, थैंक यू